Comparing evidence from various cultures. हम थ्रू आउट क्रॉस कल्चरल रिसर्च में ये बात करते हैं कि आप कल्चर्स को स्टडी करते हैं तो दोनों जगहों से डेटा लेते हैं। अब आपके पास एविडेंस आ गई, अब बात ये कि इसको हमने कंपेयर करना है। तो एक बात तो ये कि जो स्टैटिस्टिक्स है वो यूज़ होती है कंपेयर करने के लिए। तो कैसे यूज़ होती है? नंबर्स दोनों तरफ से आ गए, वो नंबर्स क्या है? वो स्कोर्स हैं। स्टैटिस्टिक्स वेरिएबिलिटी पे चलती है। अगर एक ही वैल्यू हो तो आप स्टैटिस्टिक्स नहीं कर सकते, ठीक है ना। आपको परसेंटेज है तो एक सौ है और सौ में से नाइन्टी एट है या सिक्सटी सेवन है या ट्वेंटी फाइव। अब वेरिएबिलिटी का मतलब ये कि आप मुख्तलिफ ग्रुप को स्टडी कर रहे हो या एक ही इंसान को मुख्तलिफ टाइम में कर रहे हो या एक ही ग्रुप के मेंबर्स को आपस में कर रहे हो, आपको वो मुख्तलिफ स्कोर आएंगे। तो उन स्कोर्स में जो वेरिएबिलिटी है वही स्टैटिस्टिकली एनालाइज हो सकती है। अब क्रॉस कल्चरली भी वेरिएबिलिटी ही एक्चुअली एक स्टडीड वेरिए चीज़ है। वेरिएबिलिटी का मतलब होता है जो चीज़ बदलती हो। तो क्रॉस कल्चरली अगर चीज़ें बदलती नहीं तो फिर हम क्यों कर रहे हैं? आसमान सब जगह एक जैसा है ना। हाँ, आप ये देख सकते हैं कि किस मुल्क का क्लाइमेट क्या है, तो वहाँ पे बादल कितने छाए रहते हैं और धूप कितनी निकलती है, लेकिन आसमान तो एक ही जैसा है ना। तो कल्चर ऐसे नहीं है। तो statistical use in cross cultural आपको उन दोनों को चीज़ों को जो ज्वाइन करती है वो है वेरिएबिलिटी। मसलन एक मिसाल देते हैं वो कि जैसे ही आप, कोई मिसाल है कि आप किसी भी जगह कोई टीवी शो देख रहे हैं, कोई मैच देख रहे हैं, कोई मूवी देख रहे हैं, आप लोगों का डिफरेंस नोट कर रहे होते हैं कि एक दूसरे से फ़र्क कैसे है, किसने क्या किया, कौन कैसा लग रहा है। तो स्टैटिस्टिक लेंस जो कल्चर का है उसके ज़रिए बहुत अच्छा टूल बनता है। अब वेरिएबिलिटी बिटवीन भी और विद इन भी। अब दो जो डेटा दो कल्चर्स का कैसे कंपेयर करना है, क्या करना है, उनके मीन कंपेयर करने हैं, उनका इफेक्ट साइज कंपेयर करना है, उनके मल्टी लेवल एनालिसिस करने हैं, उनकी इफेक्ट साइज के अलावा उनके अंदर जो स्टैंडर्ड डिविएशन है जो कि एक्चुअली वेरिएबिलिटी को शो करती है उसको करना है। आपको जो भी करना है उसका कोई ग्राउंड और रीज़न होना चाहिए, कोई थ्योरेटिकल ग्राउंड होना चाहिए आपके पास कि क्यों कर रही हूँ। अंडरस्टैंडिंग इसमें जो एहतियात है वो ये कि इंडिविजुअल और ग्रुप्स को आप दोनों को आपने अंडरस्टैंड करना है। सेंट्रल टेंडेंसी क्या होती है? मीन, मीडियन, मोड, जो सब लोग स्टैट्स में पढ़ते हैं। वेरिएबिलिटी एक अलग चीज़ है। डेटा को आपने विजुअलाइज भी करना है कि ये कैसा लग रहा है और उसको आपने स्टैंडर्डाइज भी करना है। एक चीज़ का ध्यान रखना कि आप ये जो सिग्निफिकेंस है, जब आप ये समंदर क्रॉस करते हैं ना, कल्चर किसी और में जाते हैं, तो आप को जो सिग्निफिकेंस है उसको कल्चर को क्रॉस करते हुए भी देखने की ज़रूरत है।
कि आपने जो नल हाइपोथेसिस बनाया था उस जिसको आप टेस्ट कर रहे हैं उसकी सिग्निफिकेंस में कौन सी एरर हो सकती है, टाइप वन, टाइप टू। टाइप वन ये होता है कि वो सिग्निफिकेंट था लेकिन आपसे मिस हो गया, ठीक है। टाइप टू ये होता है कि वो सिग्निफिकेंट नहीं था लेकिन आपने उसे इंक्लूड कर लिया। तो टाइप वन टाइप टू को डिस्क्राइब करने में भी एरर होती है, आप टाइप वन को टाइप टू कह देते हैं और टाइप टू को टाइप वन कह देते हैं। कॉन्फिडेंस इंटरवल्स को भी हम देखते हैं और इफेक्ट साइजेस को भी। अब कल्चरल इनसाइट्स जो हैं वो आपको वेरिएबल्स के आपस के रिलेशन से भी नज़र आती हैं, यानी दो वेरिएबल्स की आपस में क्या रिश्ता बन रहा है। किसी एक कल्चर में हो सकता है कि इमोशनल इंटेलिजेंस का लीडरशिप से ताल्लुक हो और किसी दूसरे कल्चर में ना हो, तो उससे भी पता चलता है। उसके अलावा जो साइकोमीट्रिक हो रहे हैं कि क्या फैक्टर्स निकल रहे हैं एक कल्चर में किसी स्केल के, जैसे हमने करेक्टर स्ट्रेंथ्स की बात की थी, पाकिस्तान में चार निकली वर्चूज फैक्टर्स में, जबकि पूरी दुनिया की जो स्टडीज़ थी उसमें उन्होंने छः कहे हुए थे। तो किसी जगह तीन है, किसी जगह पाँच हैं, किसी जगह चार हैं, छः कहीं भी नहीं निकली। तो थ्योरेटिकली उन्होंने कहा था सेलिगमैन एंड पेटरसन ने कि छः वर्चूज होती हैं, लेकिन पाकिस्तान में जब हमने इसको एनालाइज किया तो वो चार थी और जो चीज़ें छः में डिवाइडेड थी वो चार के अंदर फिट हो गई। तो ये चीज़ें स्टैटिस्टिकली भी जो आपको नज़र आती हैं ये बड़ी इंटरेस्टिंग होती हैं। अब देखना ये कि हम कंपेयर करते क्या हैं। हम एक्सपेरिमेंट्स, क्वेश्चनियर्स और ऑब्जर्वेशंस यूज़ करते हैं। एक मिसाल है इसकी कि उन्होंने सोशल एंग्जाइटी के स्केल जो जापानीज़ या अमेरिकन, जापानीज़ और अमेरिकन को कंपेयर करने के लिए किए, तो उन्हें पता चला कि अगर उसको देखा जाए तो जापानीज़ जो हैं वो एंग्जाइटी में बहुत हाई नज़र आते हैं। उसकी वजह ये नहीं कि उनको एंग्जाइटी होती है, उसकी वजह ये होती है कि वो जिस तरीके से उन सवालों का जवाब दे रहे हैं वो तरीका फ़र्क है, हाँ ना, एग्री डिसएग्री करने का, क्योंकि वो उनको तरीका इस तरीके से ही उनका ट्रेनिंग कल्चरल उनको ये बताती है। जैसे हमने पहले भी मेटा एनालिसिस की बात की, उसमें भी कंपैरिजन होता है। अब एक गुफ्तगू होती रही अमेरिका में ऑस्कर अवार्ड्स में, एक उन्होंने जो होस्ट बनाया, जो मेज़बान था वो वाइट था और एक ख़ास क्लास से ताल्लुक़ रखता। तो उन्होंने कहा कि आपके जो एक्टर हैं या डायरेक्टर हैं या स्क्रिप्ट राइटर हैं तो तमाम अमेरिका के हर तबके और कल्चर से हैं, जो उनके अंदर ग्रुप्स हैं, रंग और नस्ल से हैं, तो आप होस्ट को वाइट क्यों बना रहे हैं? तो ये जो अक्रॉस कल्चर्स की एविडेंस को कंपेयर करना है ना, ये हम स्टैटिस्टिकली भी करते हैं और अपनी आम नज़र से भी देखते हैं कि सब तो वाइट नहीं है, तो ये होस्ट क्यों गोरा है। तो अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपसे करने लगी हूँ, उसकी तरफ जाएंगे कि एवरेज किसी मुल्क का सिटीज़न कैसा होता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको Comparing Evidence Across Cultures की एक मिसाल दे दूँ।
इसको ना पॉन्जो इल्यूजन कहते हैं कि इटालियन थे पॉन्जो, उन्होंने बनाई थी। ये जो दोनों लकीरें हैं ट्रेन की पटरी के बीच में, इनका साइज़ एक है, लेकिन आपको एक नहीं लग रहा होगा, इसीलिए ये इल्यूजन है, क्योंकि वो वहाँ जाके तंग है ना तो लकीर बड़ी लगती है, और पीछे वो पटरी जो है आपकी करीब है तो वो आपको लकीर छोटी लगती है, और पटरी भी आपको लगता है कि आगे जाके मिल गई है, वो कभी भी नहीं मिलती। सड़क के दो किनारे, नहर के दो किनारे और रेल की दो पटरियाँ कभी भी नहीं मिलती, वरना उस पर ट्रेन नहीं चल सकती। लेकिन जब आप उसके ऊपर कोई इस रुख हॉरिजेंटल ऑब्जेक्ट रख देते हैं उस लंबाई के क्रॉस, तो वो जो दूर होता है वो बड़ा लगता है, जो करीब होता है वो छोटा लगता है। ठीक, अब ये जो इल्यूजन है इसमें क्रॉस कल्चरल डिफरेंसेस आए हैं। हालांकि दिमाग की बात है, नज़र की बात है, परसेप्शन की बात है, उसमें भी किसी मुल्क में ये जो लाइनों का साइज़ है उसमें फ़र्क आया। ठीक है, अब इसमें सबसे मज़े की बात कि एक तलाश थी कि जी एवरेज अमेरिकन कौन होता है। इसको आप पढ़ सकते हैं कि उसकी ज़्यादातर वो अंदर रहता है, उसका जो घर है उसमें एक डेक या टेरेस होती है, वो एबॉर्शन को नापसंद तो करता है लेकिन उसकी इजाज़त भी लोगों को देता है, उसके पास एक इलेक्ट्रिक कॉफ़ी मेकर है, ब्ला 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 जो भी था, उसको किस तरह का पीनट बटर पसंद है, वो कहता है कि मुझे जेल भेज दो, मैंने प्रेसिडेंट नहीं बनना। अच्छा, अब ये जो चीज़ है ये उनका जो मरदमशुमारी या सेंसेस है ना उसमें से निकाल ली, तो उन्होंने कहा ये एवरेज अमेरिकन है। अब एक साहब थे ओकीफ, उन्होंने 2005 में कहा कि मैं निकलता हूँ कि एवरेज अमेरिकन को ढूंढता हूँ। वो निकले, उन्होंने देखा कि बहुत बड़े बड़े इलाके जो हैं वो तो एवरेज अमेरिकन में फिट ही नहीं होते, ना उनके पास कॉफ़ी मशीन है, ना उनके घर पे टेरेस है, ना वो ज़्यादातर अंदर रहते हैं, ना और भी जो चीज़ें थी। तो फिर उसने ढूंढ ढूंढ के एक एवरेज अमेरिकन निकाला जिसका नाम था बॉब बर्न्स, और वो तकरीबन जो 140 इंडिकेटर्स थे उस पर वो एवरेज था, यानी वो उसके पास थे। वो पाँच फुट आठ इंच उसकी हाइट है, वो स्पोर्ट्स खेलता है, उसके घर में एक टेरेस डेक भी है। ये डेक होता है जो लकड़ी पे ऊपर को उठा हुआ, पीछे को एक तख्ता नुमा चबूतरा होता है जो कि अक्सर अमेरिकन घरों में होता है। और वो रिलीजियस फेथ उसके लिए इम्पॉर्टेंट है, लेकिन जिनका रिलीजियस फेथ उनसे मुख्तलिफ है उनका वो एहतराम करता है, और वो भी पीनट बटर को पसंद करता है। तो वो कहता है मुझे फेमस होने की कोई डिज़ायर नहीं। तो ओ कीफ ने ये साबित किया कि जो वन फोर्टी हैं उसमें से मैंने एक बंदा ढूंढ लिया, ये एवरेज अमेरिकन है। इससे एक बड़े मज़े की बात होती है, एवरेज पाकिस्तानी कौन है? अभी सिर्फ औरतों को लेते हैं, इन लॉज के साथ रहती हैं, अरेंज मैरिज उनके ख्याल में होगी उनकी, पांच टाइम नमाज़ पढ़ती हैं, कुकिंग करती हैं, सफाई करती हैं, घर के बच्चों की नर्सिंग करती हैं, बड़ों की, हम टीवी देखती हैं, गॉसिप करना पसंद करती हैं, माँ से या नौकरानी से फाइट करती हैं, यानी मदर इन लॉ से, या वो इन लॉज की शिकायतें करती हैं, उसकी कोई जॉब नहीं है और वो इंटरमीडिएट तक पढ़ी हुई है और उसको इन्वायरमेंट और क्लाइमेट चेंज की कोई परवाह नहीं। ये मैंने वैसे ही बनाई है, मरदमशुमारी हुई नहीं ना, ऐसा कोई सर्वे है। उसके ऑपोजिट देखें, उसका अपना घर है, वो फैशन कपड़े पहनती है, डिज़ाइनर बैग्स लेती है, उसको वो औरतों से बड़ी चिढ़ होती है जो उसकी निस्बत ज़्यादा स्मार्ट हो, स्लिम हो, इंटेलिजेंट हो या उनका करियर हो, और उसको भी एनवायरनमेंट की परवाह नहीं है। इन दोनों में जो चीज़ आपको कॉमन नज़र आएगी ना, average Pakistani women do not care about environment, ये कॉमन नज़र आएगी। बाकी चीज़ों में आप कहेंगे ये भी एवरेज नहीं है, वो भी एवरेज नहीं है, औरतें इस तरह की भी हैं, इस तरह की भी हैं, कोई पांच टाइम नमाज पढ़ती हैं और डिज़ाइनर बैग लेती हैं, कुछ डिज़ाइनर बैग नहीं लेती और नमाज भी नहीं पढ़ती। आई मीन ये खिचड़ी होती है इंसान। आखिरी बात तो एवरेज आदमी कौन है पाकिस्तान का? मिस्टर एवरेज, क्योंकि वो जो ओकीफ ने की थी उसने उसका नाम रखा था J dot average, Pakistan American average. वो मस्जिद जाता है और घर में अकेला ही कमाने वाला है, वो बोल न्यूज़ देखता है, जियो न्यूज़ देखता है या यूट्यूब देखता है या वो ख़ास एंकर को सुनता है, वो हुकूमत को ट्रस्ट नहीं करता, वो टैक्स पे नहीं करता, वो अपनी अम्मी की बात ज़रूर मानता है और वगैरह वगैरह। आखिर में क्या है? Doesn't care about environment. Average Pakistani सारी चीज़ों में मुख्तलिफ होंगे, एक बात में आप कह सकते हैं कि average Pakistani does not care about environment. मुझे अभी तक की अपनी ऑब्जर्वेशन और रिसर्च से सिर्फ एक बात कॉमन नज़र आई है, अदरवाइज कोई एवरेज पाकिस्तानी कौन है? अगर पचास फीसद ये करते होंगे तो तीस फीसद वो करते होंगे, तो फिर एवरेज निकालने के लिए एवरेज एक इल्यूसिव कॉन्सेप्ट है। ये है evidence across cultures and within cultures और इसको कैसे देखना है।